Hello friends, कैसे हैं आप सब लोग? तो कई सारे बच्चों की बहुत सारे doubt हैं जिनको क्लास आज हम solve करेंगे कि sir किस तरीके से हमें इस university का बता दो, हमें इस university का बता दो हमें become इस university से करना है, हमें become honors इस university से करना है तो मैं आपको क्लास यहांपे दिखा रहा हूं कि किसी भी university का जो criteria है वो आप check कर सकते हो और आपको किस तरीके से उसे check करना है वीडियो बहुत informative है आपको कोई confusion नहीं होगा और एक ही वीडियो के अंदर आपका समाधान हो जाएगा सबसे पहले browser आप open करोगे आप डालोगे cuetsamarth.ac.in तो जैसे ही class आप डालोगे cuetsamarth.ac.in इस तरीक से खुल जाएगा आपका page तो यहां पर जो है देखो पहला पहला जो है यहां पर cuet.samarth.ac.in आप इस पर जाओगे तो यह cuet का website खुल जाएगा जहां से आपको form भरना है बट मैंने कहा था कि आप इतनी जल्दी form बिल्कुल मत बरना सारी university का eligibility का process है वो देख लो लेकिन मैं आपको truly बोलूँ तो आपको सारी university का नहीं देखना आप जिस जिसमें लेना चाहते हो जिसकर मैं अपनी बात करूँ तो मैं noida में रहता हूँ तो मैं जो मेरे आसपास क university है तो मेरे लिए तो due बहुत close है या फिर मुझे लगता है कि और आसपास की university है जहां मैं move कर सकता हूँ जहां मैं रह सकता हूँ जहां पर hostel facility है बनारस Hindu university इसके लावाद JNU है या फिर आप कोई भी class दूसरा अलिगर्ड मुसलिम university है या आपको लगता है कि मैं आसपास है मैं आप तीन चार पांच university का देख लो और उन सब का जैसे आप यहां पर देखो class universities आएगा और जैसी आप universities पे क्लिक करोगे तो नीचे मिलेगी आपको एक list university अंडर ग्राजुए ट्वेंड टू सेंट्रल इनवर्सिटी तो यहां पर जो भी इनवर्सिटी है आप उसकी requirement को चेक कर सकते हो जैसे अगर मैं बनारस हिंद्य इनवर्सिटी का चेक करो तो आप जैसी क्लिक करोगे तो आप यहां पर देख पाओगे बच्चे को बहुत स सारी सी देखते जाओ कैसे समझना है डिगरी कौन से डिगरी है कौन-कौन सा कूर्स ऑफर किया जा रहा है क्लास इसके अंदर और उसके बाद है क्लास के आपका डोमेन जनरल ऑप्शन लांगवेज मैप तुद प्रोग्राम यानि कि आपका कौन-कौन सा लेना है eligibility कैसे होनी चाहिए पचास परसेंट नंबर 12 में मांगते हैं तो आई होब क्लास की 50 परसेंट नंबर लाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है वह आप कर लोगे इस तरीके से बीए का है तो बीए सास्तरी देखो ओनर्स है तो आप इसको चेक कर सकते हो इनकी क्या-क्या रिक्वा बादात से तो आप देखो देखो यह रहा जिसे यह रहा बीकॉम ओनर्स बीकॉम ओनर्स फ्म ओके तो एफम जो है इसमें ता एंट्रेंस टेस्ट पर इस प्रोग्राम इस कॉमन टेस्ट तो औल लांगवजजेस कैंडिडेट सीखिंग एडमिशन टू बीकॉम ओनर्स या आपको सेक्षिन लेना है अकाउंटेंशी आपके पास होना चाहिए आपके पास बिजनस टेडिस होना चाहिए यानि कि जैसा हम भी इसके त्यारी करा रहें क्लास SPCC मुबाइल आप्लिकेशन पर आपको इसका पूरा का पूरा पूरा प्रिपरेशन मिल जाएगा पूरा कोर्स क्लास लो कॉस्ट में मिल जाएगा जो हम करा रहे हैं अकाउंटेंसी बिजनेस टडीज यह हो गया फिर सक्षन 3 जो है वह है जनल टेस्ट पर एड्मिशन इन बिजुद यानि कि आपको सक्षन 2 अकाउंट और बिजनस टेडीज होना चाहिए और दूसरी बात जनरल टेस्ट भी होना चाहिए ठीक है कि हम लेंगविज नहीं मांग रहे हम जनल टेस्ट मांग रहे लेना है तो थोड़ा सा फजगया आप देखो वहां पर आपको एंगलीश सबना पढ़ेगा यहां पर जन¬ टेस्ट पढ़ेगा तो इसका मतलब जिस बच्चे तरप करेंगा तो हो सकता है अद्रवाइस यहा पढ़ोगे तो क्या आपको लगता है कि आप इतने टफ कॉंपेडिशन के मेरिट में आप आओगे तो यह थोड़ा सा अनलेसिस करने की बात है डिसकुशन करने की बात है अपने टीचर से अपने में टॉस्ट करो इस बारे में किस-किस तरीके से हम कर सकते हैं यही वो टाइम में जब फस्टाइम से लॉन्च हो रहा है यही वो टाइम है जहां पर क्लास आप लोगों को हजारों कन्फ्यूजन होगा साथ में के दर टेन प्लस टू टेन प्लस टू भी आप जो है वह पास होने चीए और मिनिम्म आपका 50% होना चीए एज जो है वह बाइस साल आप समय चीए की भी पूरी की पूरी क्लास यहां लेस्ट देख सकते हो अच्छा इसके अलावा आपको लगता है अलिगर्ड मुस्लिम इनिवर्सिटी में भी आप देखो जो डिगरी है यहां पर यहां पर बिसिकली जो वोकेशन कोर्स उसके अंदर तो सब्जक्ट है लेकिन यहा कोटिंग में तो अलगला वोकेशन कोर्से से पर्टिकुलर काम के लिए तो आप हर एक कोई भी उनिवर्सिटी हो देखो यहां पर सामर.ac.uk पर जाओगे ईनवर्सिटी पर जाओगे जाके आप सारी की सारी इनफोर्मेशन जो भी आपकी इनवर्सिटी है जो भी आपक्या पास लगता है जिसके वेल नॉन हो आप, फैमिलियर हो जहाँ आप कर सकते हो उसका यहां पर प्रिपर कर सकते हो, उसका देखके आपको 45 वीडियो अलग अलग बना के दें बहुत टाइम बेस्ट होगा आपको बूर्ड का टाइम है इतना टाइम नहीं आप सीधा यहां से जो है इसके बाद biology, BST है, computer science है, chemistry, home science, physical education, teaching aptitude, इन सब का syllabus है, यहां से आप syllabus डाउन लोड करके भी चेक कर सकते हो, कहीं भी मेरी कोई भी जरूरत को मुझे बताना जरूर, पॉर्म अभी प्लीज मत भरना, जब तक आप शूर ना हो, अगर आप शूर हो सारी चीज़ों के लिए तो लाइक करके अपने सारे classmates, सारे दोस्तों को WhatsApp, Instagram, WhatsApp status हर जिगे लगा दो, कि सारी university का एक है, आपको अलग अलग 10 वीडियो देखने जूरत नहीं है, आप 12 में हो, इतने capable हो, कि आप इसको पढ़के, university की जो requirement है, उसे पढ़के समझ सकते हो, कोई दिक्कत आए class, उसके बाद आप वीडियो देख सकते हो, आपको लग रहा है, तो आप 3-4 university, max to max, जो हो चूज कर लो, और उसके हिसाब से, या फिर अगर आप strong desire रखते हो, कि नहीं समझे लेना है, मुझे भी अच्यू में ही लेना है, मुझे अम्यू में ही लेना है, अगर आप strong desire रखते हो, तो फिर आप आग बंद्र सिर्फ और सिर्फ उसी की preparation को, preparation करने के लिए, SPCC वोयल अप्लिकेशन पे, download कर लो, class वहाँ आपको class, पूर अकाउंट, सीको, BST का, combo offer, बिल्कुल, low cost मा मिल जाएगा, take care, bye bye, मिलते next video,